Hello everyone, welcome back to A A online solution. तो आइए आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको हम class 10th का बहुत ही इम्पोर्टेंट दो मार्क्स वाला social science का और Question बताने वाला हूँ, ठीक है ना। और यहाँ पे मैं आपको 10 Question बताऊंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होगा और एज ए समझो ये संभावित प्रश्न है। संभावित प्रश्न समझते हैं ना, संभावना है, प्रोबेबिलिटी है, ओके। तो आप याद कीजिए, इस सोच के याद मत कीजिए कि ये नहीं आएगा, है ना। आप इस सोच के याद कीजिए कि ये संभावित प्रश्न है, मे बी आ जाए। अगर आपको याद ना रहे तो फिर दिक्कत है, इसलिए याद करना बहुत ज़रूरी है। और तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, पूरी वीडियो देखेंगे, वॉच करेंगे और सभी सवाल का हल करेंगे। अगर आपको सारा सवाल का आंसर पता होगा तो नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। तो चलिए पहले सबसे पहले सवाल यहाँ पे आपके सामने दिख रहा, भूक्षरण किसे कहते हैं। भूक्षरण मतलब भू मतलब होता है मिट्टी, मिट्टी का क्षरण होना, खत्म होना, उसको बोलते हैं। अब देखिए सिंपल सा लैंग्वेज मैंने बता दिया, मृदा को अपने स्थान से विविध क्रियाओं द्वारा स्थानांतरित होना ही भूक्षरण कहलाता है। मतलब मिट्टी जो है ना, अपने स्थान से, जहाँ पे मिट्टी है उस जगह से दूसरी जगह स्थानांतरित हो गया, चला गया किसी भी क्रिया से, चाहे बाढ़ के माध्यम से चला गया होगा, चाहे हवा के माध्यम से उड़ के चला गया होगा, है ना। तो उस मिट्टी जो एक जगह से दूसरी जगह मिट्टी चला गया उसी को क्या कहेंगे, भूक्षरण कहते हैं। ओके, दूसरे लफ्जों में हम यहाँ पे ये सीख सकते हैं कि भूमि के कणों, जो भूमि में जो कण है, जो मिट्टी है, अपने मूल स्थान से हट हटने पर हटने एवं दूसरे स्थान पर एकत्र होने की क्रिया को भूक्षरण या मृदा अपरदन कहते हैं। तो मृदा अपरदन, भूक्षरण एक मिट्टी का एक जगह से दूसरी जगह जाना एक क्रिया है। ओके, उम्मीद है कि आपको ये सवाल याद होगा, बिकॉज अब तो आप एकदम मुंह पे खड़े हो, अब अगर याद नहीं होगा तो कब याद होगा, फिर भी याद नहीं हो तो यार बस अब तो सोचने की कोई बात ही नहीं, याद कर लो। अगला सवाल देखिए, जर्मनी के एकीकरण की बाधाएं क्या थी। देखिए जर्मनी के एकीकरण की क्या बाधाएं थी, लगभग 300 छोटे छोटे राज्य थे उस टाइम, है ना। एक ये बाधा था, एकीकरण होने में दिक्कत हो रहा था, 300 लगभग छोटे छोटे राज्य थे। इन राज्यों में व्याप्त राजनीतिक, व्याप्त राजनीतिक, सामाजिक तथा धार्मिक विषमताएं थी। मतलब राजनीतिक तौर पे भी गड़बड़ था, सामाजिक तौर पे भी गड़बड़ था और धार्मिक विषमताएं भी, मतलब अलग अलग धर्मों में, है ना। राष्ट्रवाद भावना का अभाव था, मतलब लोगों में अपने देश से मोहब्बत करने की कोई चाहत नहीं थी। राष्ट्रवाद मतलब देश से मोहब्बत करना, अपने देश से मोहब्बत करने का कोई भावना नहीं था उसके अंदर, उसके अंदर कोई जज्बात नहीं क्या था कि अपना देश से भी मोहब्बत करना, ये मेरा देश होता है, मेरा अपना बॉर्डर है, मेरा सरहद है, है ना, इसको कोई अगर खा लेगा, कोई कब्जा कर लेगा तो क्या होगा, मतलब ऐसा कोई भावना सोच नहीं था। दूसरा ऑस्ट्रेलिया का हस्तक्षेपण, है ना, तो ऑस्ट्रेलिया जो देश था उसका भी यहाँ पे हस्तक्षेपण करना वो भी एक जो इसका कारण था। तो ये रहा, है ना, चार कारण जर्मनी के एकीकरण के बाधाएं का चार कारण। ओके, चलिए आगे सवाल देखते हैं, मुस्लिम लीग के क्या उद्देश्य थे? बहुत इंपॉर्टेंट भाई, है ना। मुस्लिम लीग के क्या उद्देश्य थे? देखिए मुस्लिम लीग की स्थापना 30 दिसंबर 1906 को हुई थी। याद रखना है कब हुई थी स्थापना? 1906 को, 30 दिसंबर 1906 को हुई थी। इसका उद्देश्य था कि मुसलमानों के हितों को रक्षा करना, यानी कि जो मुसलमान का जो उसके हक में जो बातें हैं, जो उसका कायदा है, उसको हिफाजत करना, रक्षा करना। इसकी नींव ढाका के नवाब, ढाका समझ रहे हैं ना, बांग्लादेश की राजधानी ढाका है ना, ढाका के नवाब सलीमुल्लाह खान ने रखी थी। कौन रखा था? सलीमुल्लाह खान ने। इसका उद्देश्य क्या था? मुसलमानों को सरकारी सेवा में उचित स्थान दिलाना, है ना, एवं न्यायाधीश के पद पर मुसलमानों को जगह दिलाना एवं निर्वाचन मंडल बनाना एवं काउंसिल में उचित जगह दिलाना। मतलब ये है कि जो मुस्लिम लोग इससे जागरूक नहीं था कि हमको भी सरकारी नौकरी मिल सकता है, जो पिछड़ा मुस्लिम था ना, तो एक ऐसा प्रावधान दिलाया गया, बनाया गया ताकि मुस्लिम लोग भी आगे हो जाए। जैसे कैसे अभी देखते हैं ना, ओबीसी हो गया, एस सी एस टी, सरकार एस सी एस टी पे ज़्यादा ध्यान देती, क्यों? क्योंकि एस सी एस टी आगे बढ़े, है ना, वो भी सरकारी नौकरी करे, वो भी वकील बने, वो भी जज बने, है ना। आज देख रहे भारत के राष्ट्रपति जो है क्या है, पिछड़े जाति से बिलोंग करते हैं। तो यही मतलब उस समय इसका इनका जो था, जो लीग था, जो मुस्लिम लीग जो था, ये सब भी इन्हीं का मतलब इसी टाइप का ये रीजन रहा है, उद्देश्य रहा है, ताकि मुस्लिम लीग की, जिसके कारण जो है मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी। ओके, उम्मीद है याद हो गया होगा आपको, इस तरह से लिखना आपको। चलिए ये देखिए छोटा छोटा सवाल है, डोंट वरी, लेकिन आपको याद होना चाहिए। विश्व बाजार किसे कहते हैं? वर्ल्ड मार्केट, है ना, वर्ल्ड मार्केट। उस तरह के बाजारों को हम विश्व बाजार कहेंगे। किस तरह से? उस तरह के बाजारों को हम विश्व बाजार कहेंगे जहां विश्व की सभी देशों की वस्तुएं आम लोगों को खरीदने के लिए उपलब्ध हैं। समझ रहे हैं? मतलब एक ऐसा बाजार जहां अनेक अनेक देशों की वस्तुएं हो, उस बाजार में अनेक देश की वस्तुएं, और कोई आम नागरिक जाके मार्केटिंग कर रहा हो, तो उसको बोलते हैं विश्व बाजार, वर्ल्ड मार्केट। जैसे मुंबई एक एग्जांपल लीजिए, ठीक है ना, तो मुंबई एक में जो बाजार है वहाँ आप देखेंगे कि बड़े-बड़े अलग-अलग देशों के वहाँ पे मार्केट है, अलग-अलग देश की कंपनियाँ हैं, और वहाँ लोग, आम लोग, हम जैसे आप लोग जैसे आम लोग जाके वहाँ पे क्या कर रहे हैं, मार्केटिंग कर रहे हैं। तो विश्व बाजार का मतलब समझ रहे हैं ना, जो अलग-अलग देशों की, सभी देशों को या अलग-अलग कई देशों की वस्तुएं वहाँ पे उपलब्ध हो, है ना, जिस देश का आप वस्तु खोजो आपको मिल जाए, तो वो ऐसी बाजार जहाँ पे अनेक देशों की वस्तुएं उपलब्ध हो और आम लोग भी वहाँ पे जाके खरीद सके, तो उसको बोलेंगे विश्व बाजार। ओके, चलिए उदारीकरण को परिभाषित करें, बहुत अच्छा, और मेरे ख्याल से ऐसा सवाल याद होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। उदारीकरण का अर्थ क्या है? उदारीकरण का अर्थ है सरकार द्वारा लगाए गए सभी अनावश्यक नियंत्रण नियंत्रणों तथा प्रतिबंधों, जैसे लाइसेंस कोटा, कोटा समझ रहे हैं ना, जैसे कि ईबीसी को इतना मिलेगा परसेंट, है ना, एससी एसटी को इतना परसेंट मिलेगा, तो इसको हटाना उदारीकरण का मैं मतलब बता रहा हूँ, ठीक है ना, मैं आपको बता रहा हूँ उदारीकरण का मतलब क्या है। तो उदारीकरण का अर्थ ही होता है कि जो सरकार ने जो सभी अनावश्यक नियंत्रण जो नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, उन पर जो प्रतिबंध नियंत्रण है, प्रतिबंध लगाए, उसको हटाना। यानी जैसे लाइसेंस हो गया, कोई कोटा वगैरह हो गया, समझ ना, कोटा जैसे एससी कोटा, एससी एसटी कोटा, है ना, तो इस सबको हटाना, यही जो है उदारीकरण कहलाता है। आर्थिक सुधारों के अंतर्गत उन्नीस सौ इक्यानवे से भारत सरकार ने उदारीकरण की नीति अपनाई थी। देखिए, है ना, आपको एक सवाल बनता है क्या, उदारीकरण की नीति भारत सरकार ने कब अपनाई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो ये आपको ऑब्जेक्टिव में काम आएगा, इसलिए मैं बोलता हूँ subjective Question पर अगर आपने ध्यान दिया है तो भाई ऑब्जेक्टिव Question तो एकदम लल्लन टॉप और आपको यूं ही याद हो जाएगा, टेंशन लेने वाली बात नहीं। चलिए फिलहाल इस सवाल को देखते हैं जी। अक्टूबर क्रांति पर एक संक्षिप्त, आप नंबरिंग, नंबरिंग मत देखो, मैंने गिन रखा है सवाल, ठीक है ना, आप बस Question पर आंसर पर ध्यान दो। देखिए अक्टूबर क्रांति पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, या अक्टूबर क्रांति क्या है, दो नंबर का। देखिए लेनिन ने बल प्रयास द्वारा केरेंस्की सरकार को पलट देने का निश्चय किया था। किसने? लेनिन ने। सेना और जनता दोनों ने साथ दिया था लेनिन का। सात NOVEMBER 1917 को बोल्शेविक ने पेट्रोग्राड के रेलवे स्टेशन, बैंक, डाकघर, टेलीफोन केंद्र, कचहरी, अन्य सरकारी भवनों पर अधिकार कर लिया। करेंसी रूस छोड़कर भाग गया। इस प्रकार रूस की महान क्रांति माना गया, है ना। करेंसी जो है छोड़ के भाग गया, रूस को, रूस छोड़कर भाग गया। और इस प्रकार जो वहाँ जो क्रांति हुआ NOVEMBER में होता, जिसे अक्टूबर क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, मतलब उसका कैलेंडर अलग है यार, ठीक है ना। तो उसको, उसी को अक्टूबर क्रांति भी बोलते हैं, अक्टूबर क्रांति भी बोलते हैं और NOVEMBER क्रांति उसी को बोलते हैं, ठीक है ना। अब शासन की बागडोर लेनिन के हाथों में आ गया। तो समझ में आ रहा है कि लेनिन ने जो, लेनिन का ही एक समय बड़ा इसमें नेतृत्व रहा है, बड़ा हाथ रहा है अक्टूबर क्रांति कराने का। अच्छा भी रहा है क्योंकि जितने सारे था जो करेंसी की सरकार था उनको हटाने की कोशिश किया, जनता ने साथ दिया। जनता ने साथ दिया मतलब सही बात है यार, सही कर रहा होगा, क्योंकि जनता कब साथ देता है? जब कोई शासक या कोई राजा सही काम करता है, कोई सरकार सही काम करता है तो जनता उसकी बहुत साथ देता है ना, ज़्यादा ज़्यादा परसेंटेज में। ऐसे तो नहीं, गलत करने वालों को भी जनता साथ देता है, लेकिन कम परसेंट रहता है, ज़्यादा परसेंट रहता है जो अच्छा काम करता है। तो मतलब इन्होंने कब्जा कर लिया लेनिन ने करेंसी को हटा कर रूस पे। चलिए भाई अगले सवाल देखिए पढ़ते हैं। पूंजीवाद क्या है यार, ये सवाल तो एकदम बहुत फैंटेस्टिक है और याद होना चाहिए, ये social science का इंपॉर्टेंट सवाल है। पूंजीवाद से तात्पर्य है ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें उत्पादन के साधन पर व्यक्तिगत स्वामित्व होता है। समझ रहे हैं ना, पूंजीवाद का मतलब इंग्लिश में बता दूं प्राइवेटेशन, प्राइवेट जो होता है, है ना। तो मतलब एक इसका मतलब ये हो गया कि इकोनॉमिक जो है, जो अर्थशास्त्र है ना, उसमें जितना सामान उत्पादन हो रहा, जो भी खरीद पैदा हो रहा, पैदावार हो रहा या बिक्री हो रहा, उसका एक व्यक्तिगत स्वामित्व होता है। व्यक्तिगत मतलब पर्सनल, मालिक होता है, स्वामी तो मतलब एक कोई मालिक होता है, सरकार मालिक नहीं होता है। इसका उद्देश्य लाभार्जन। अब देखो प्राइवेट का मतलब प्राइवेट क्या चाहती है, फायदा कमाना। जैसे मान ले जियो अंबानी वाला है, ठीक है ना, अंबानी ने पहले आपको फ्री में लत लगा दिया नेट चलाने का, है ना। अब उन्होंने क्या किया, जितना मर्जी उतना बढ़ा दे रहा, कभी इतना कर दे रहा रिचार्ज, कभी उतना बढ़ा दे रहा, क्योंकि उसको फ़ायदा चाहिए, उसको लाभ चाहिए। तो जैसे जियो है क्या है, वो भी पूंजी है ना, वो भी पूंजीवाद है। अंबानी क्या है, पूंजीवाद है, पूंजीवाद की कैटेगरी में आता है, ठीक है, जो बड़े बड़े बिजनेस है पूंजीवाद की कैटेगरी में आता है। तो वो भी उसका मतलब क्या है, लाभ कमाना। वस्तुओं और सेवाओं की कीमत बाजार की शक्तियों द्वारा निर्धारित होती है कि बाजार में कैसा डिमांड है, अगर ज़्यादा डिमांड हो रहा वस्तु का तो कीमत बढ़ा देगा, कम डिमांड हो रहा घटा देगा। ये किसका काम है, सरकार नहीं काम करेगा, है ना। तो ये प्राइवेट आदमी काम करता है ऐसा, ठीक है। इससे जो तो जो प्राइवेट अंदर जिस तो ये सब जो काम जो आदमी करता है तो वो सब पूंजीवाद के अंतर्गत आता है। समझ में आ रहा ना पूंजीवाद क्या है। ओके, व्यक्तिगत स्वामित्व कोई मालिक होता है, पूरा उसका उद्देश्य होता है, उसका उद्देश्य होता है लाभ कमाना। लेकिन सरकार जब कोई काम लाती है, ऐसा कोई योजना लाती है, तो उसका मतलब नहीं होता, उसका ये नहीं होता मकसद कि लाभ कमाए, उसका मकसद होता है कि जनता को भलाई करे, जनता को हेल्प करे। लेकिन पूंजीवाद जनता मरे चाहे भाड़ में जाए, अपना काम बनता है ना। चलिए, आर्थिक आधारभूत संरचना का क्या महत्व है। देखिए आपने पढ़ा होगा आर्थिक आधारभूत संरचना क्या है, गैर आर्थिक आधारभूत संरचना क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। देखिए पहले समझ लेते हैं आर्थिक आधारभूत संरचना क्या है। आर्थिक आधारभूत संरचना के महत्व क्या है। आधारभूत संरचना के अंतर्गत वैसी सुविधाएं है ना या सेवाएं जो देश के आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण स्थान रखती है, मतलब देश के इकोनॉमिक डेवलप करने में वैसा सेवा हो या वैसी वस्तु हो या वैसी सुविधा हो जो देश का इकोनॉमिक का डेवलप हो। जैसे देखिए बिजली, बिजली हमको मिलता है तो हम लोग पैसा देते हैं, देश का इकोनॉमिक बढ़ता है। परिवहन, रेलगाड़ी वगैरह हो गया, बैंकिंग है ना, बैंकिंग सॉरी, स्कूल, कॉलेज, अस्पताल, रेल, सड़क इत्यादि, ये सब क्या है, ये सब है आर्थिक आधारभूत संरचना है। और एक आता है गैर आर्थिक आधारभूत संरचना। तो गैर आर्थिक आधारभूत संरचना का मैं एग्जाम्पल बता देता हूँ, जैसे शिक्षा है ना, ये गैर आर्थिक आधारभूत संरचना है। स्वास्थ्य, ये सब सवाल आता है जी कि इनमें से कौन गैर आर्थिक आधारभूत संरचना है, तो याद रखिएगा स्वास्थ्य। ओके, तो समझ में आ गया आर्थिक आधारभूत संरचना क्या होता है। चलिए देखिए पांडुलिपि क्या है और इसकी क्या उपयोगिता है, बहुत अच्छा सवाल है, ये भी पूछा गया बहुत बार। मुद्रण कला, प्रिंटिंग जिसको बोलते हैं ना, प्रिंटिंग प्रेस, मुद्रण कला के आविष्कार के पूर्व हाथ के द्वारा विभिन्न प्रकार के चित्रों का उपयोग कर लिखाई करने की प्रक्रिया को पांडुलिपि कहते हैं। मतलब जब मुद्रण कला यानी कि जब प्रिंटिंग प्रेस नहीं आविष्कार किया गया था तो उससे पहले लोग हाथ से लिखा करते थे, अलग-अलग प्रकार के चित्र बनाते बनाते थे या लिखावट करते थे, है ना। हाथों से लिखना, सिंपल समझो, समझो हाथों से नक्काशी करना, लिखना, चित्र बनाना, उसी को बोलते हैं पांडुलिपि। लेकिन जब से पांडु आविष्कार हो गया मुद्रण कला का, तो भाई हाथ से बना, अब तो और कोई हाथ से नहीं बनाता, बहुत कम है ना। और जो जिन्होंने बना दिया, वाह वाह वाह, वो तो एकदम बहुत अच्छे लोग हैं, है ना, मतलब बड़ा आर्ट वाले हो जाते हैं। पुरानी बातों के संबंध में ज्ञानार्जन करने के लिए इसका उपयोग किया था। और पांडुलिपि का उपयोग कहाँ करते हैं? पुरानी बातों को हासिल करने के लिए। चलिए, भूस्खलन से आप क्या से बचाव के किन्हीं दो उपयोग बताएं। भूस्खलन, सवाल आता है कि भूस्खलन होता है, जमीन का खिसक जाना, पहाड़ चट्टान का खिसक जाना, ये सब भूस्खलन का एग्जाम्पल है जी। तो बोला जा रहा है अगर भूस्खलन है उससे बचाव के लिए क्या क्या कर सकते हैं। सबसे पहली बात यहाँ पे दलदली वाली जगहों से दूर निवास करना, मतलब जहाँ पे दलदल वाला जगह है ना वहाँ पे घर नहीं बनाएंगे हम, तो हम मेरा घर सुरक्षित रहेगा, बच जाएगा। दूसरी बात यहाँ पे पठारी या पहाड़ी इलाकों में कंकड़ीला कंकड़ीला पथरीली इलाकों अर्थात समुद्री किनारों से दूर निवास स्थान बनाना चाहिए तथा कंक्रीट तटबंध की आवश्यकता होनी चाहिए। मतलब जहाँ पे पठारी जगह है, जहाँ पे पहाड़ है, वहाँ से हमको घर दूर निवास बनाना चाहिए, क्योंकि कभी भी पहाड़ पठारी जो है घसक सकता है, भूस्खलन हो सकता है, है ना। और जब हो जाएगा तो बाप रे बाप मत पूछो फिर, है ना। कंकरीला जो इलाका है तो हमको क्या करना चाहिए, समुद्र के किनारे उससे दूर हमको घर बनाना चाहिए। और जो समुद्र के किनारे किनारे जो स्थान है ना, अगर ऐसा समुद्र के किनारे हम बस्ती बसा हुआ है तो कंक्रीट से उसका बांध बना दिया जाए ताकि कभी ऐसा ना हो, है ना। तो ये रहा मेरा दस Question. उम्मीद है कि आपको दस में से दस तो याद था पहले से, अगर याद नहीं था यार तो बस याद कर लो, है ना। ये सोच के याद करो कि ये संभावित Question है, बस मुझे याद करना है, याद करना। अब कुछ इसमें करना नहीं है, रटना नहीं है, इसको समझना है। जैसे आपने किसी को समझाना है, मैंने आपको समझाया, आप किसी को समझाना है, बस ऐसे कैसे समझाओगे, समझो इस तरह समझाना है, है ना। इसको सिस्टमेटिक ढंग से लिखना है। अगर आपको याद करना अच्छे तरीके से तो वाकई में आपको लिखना पड़ेगा और याद करना पड़ेगा, तब जाके आपकी राइटिंग बनेगी और आपको याद भी होगा। ओके, तो यार अब तो वीडियो को अगर लाइक लाइक वाइक कर सकते हैं आप लोग, है ना। और एक ही काम आपका बचा है, आप वीडियो को शेयर जरूर करना। आप पढ़ रहे हैं तो दूसरे को भी हेल्प करो, लाइक करते हो तो भी हेल्प ही होता है, दूसरे के पास पहुंचता ही है। आपके लाइक के बदौलत से ही आज इतना दूर आगे हो चुका है, ठीक है ना। तो यार thank you for this, जिन्होंने इतना सपोर्ट कर रखा है। और आप लोग इसको लाइक वाइक करो, शेयर करो, दोस्तों को शेयर करो। और याद है कि नहीं मुझे कमेंट करके जरूर बताना। ओके ओके that's all, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जी। Okay bye.